नमस्कार दोस्तों, 2014 में दो सौ बयासी सीटें, 2019 में 303 सीटें, तो फिर 2024 में कितनी सीटें? ये सवाल बीजेपी खुद से पूछ रही है और विपक्ष भी खुद से ही पूछ रहा है। विपक्ष को लगता है कि बीजेपी के अच्छे दिन खत्म हो गए, अब उसके उल्टे दिन शुरू हो गए। लेकिन बीजेपी कह रही है कि 2019 का भी रिकॉर्ड तोड़ेंगे। बीजेपी के चाणक्य कहे जाने वाले अमित शाह ने कुछ दिनों पहले ही ये दावा किया था। लेकिन दोस्तों, ऐसा लगता है कि बीजेपी को जितना जीत का भरोसा नहीं, उससे ज्यादा हार का डर सता रहा है। जो विपक्ष कह रहा है, क्या वही बीजेपी भी सोच रही है कि उसके उल्टे दिन शुरू हो रहे हैं? आखिर बीजेपी डर रही है तो क्यों डर रही है? क्यों उसको लग रहा है कि 2019 वाला तिलिस्म 2024 में दोहराना मुश्किल हो सकता है? इसको आज मैं विस्तार से आपको बताऊंगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश है कि आप rashtra manthan को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए, इस पर अपने कमेंट आप हमें जरूर भेजिए, क्योंकि यही हमारी निष्पक्ष पत्रकारिता की ताकत है। तो दोस्तों, बात हो रही थी कि क्या बीजेपी को उल्टे दिन का अंदेशा सता रहा है। आज बीजेपी विश्व की सबसे बड़ी पार्टी होने का दावा करती है, लेकिन उसको दुविधा है कि अपने दम पर वो 2024 में सरकार बना पाएगी कि नहीं बना पाएगी। क्या इसीलिए वो सहयोगियों को रिझाने में लगी है? इसीलिए जमाने बाद वो अपने सहयोगियों को एक दूसरे जोड़ने की कोशिश में लगी है? जो पहले कभी साथ थे उनको साथ लाने की कवायद अब बीजेपी ने तेज कर दी है। अब चंद्रबाबू नायडू को ही लीजिए, पांच साल तक उनका कोई अता पता नहीं था, बीजेपी नेताओं से मुलाकात तक नहीं होती थी। लेकिन तेलंगाना और फिर आंध्र प्रदेश में विधानसभा चुनाव और लोकसभा चुनाव के मद्देनजर गृह मंत्री अमित शाह से नायडू की घंटे भर तक दिल्ली में मुलाकात हुई। बैठक में बीजेपी के अध्यक्ष जेपी नड्डा भी थे। कहां तो बीजेपी को लगता था कि तेलंगाना में वो अपने दम पर खेल बदल सकती है, लेकिन कर्नाटक में बीजेपी की जीत ने तेलंगाना में बीजेपी को सुस्त कर दिया है। उसी तरह महाराष्ट्र में एकनाथ शिंदे के साथ बीजेपी अपने रिश्तों को नए सिरे से मजबूत बनाने की दुहाई देने लगी है, क्योंकि महाराष्ट्र में बीजेपी को लगता है कि जिस महाराष्ट्र ने दिल्ली के किले को जीतने में सबसे अहम भूमिका निभाई थी, वो कहीं 2024 में दरकने न लगे। यहां ध्यान दीजिएगा कि कर्नाटक की छाप पड़ोस के महाराष्ट्र तक भी जा सकती है। हालांकि बीजेपी में एक धड़े को यह भी लगता है कि क्या शिंदे वोट के मामले में ठाकरे परिवार वाला माहौल बना सकते हैं, यानी शिंदे की क्षमता पे सवाल है। लेकिन शिंदे भी जानते हैं कि अगर वो बीजेपी के दबाव में आ गए तो सारा खेल खराब हो जाएगा।
क्योंकि BJP के साथ शिवसेना का पुराना गठबंधन था और तब से वो BJP को जानते हैं। इसीलिए उनकी पार्टी 48 लोकसभा सीटों में 22 सीटों की डिमांड कर रही है। ऐसी खबरें आ रही थी जिन पर पिछली बार, जिन 22 सीटों पर पिछली बार शिवसेना लड़ी थी और 18 सीटें जीती थी। शिंदे को मनाने और साथ रखने का दबाव ऐसा है कि उनको साल भर पहले न सिर्फ मुख्यमंत्री बनाया गया था, बल्कि फडणवीस के साथ उनको दिल्ली बुलाकर चुनावी तैयारी पर खुद गृह मंत्री अमित शाह ने बात की। BJP को यह भी देखना है कि कहीं शिंदे गुट के विधायक एक साल से कुछ पाने की आस में जो बैठे हुए थे, लेकिन अब निराश होकर कहीं वापस वो उद्धव के पास ही न पहुंच जाए। उसी तरह पंजाब में कभी शिरोमणि अकाली दल के साथ BJP का गठबंधन था, सबसे पुराना गठबंधन था, लेकिन वो गठबंधन भी किसान आंदोलन की भेंट चढ़ गया। अभी गृह मंत्री अमित शाह ने शिरोमणि गुरुद्वारा प्रबंधन कमेटी यानी एसजीपीसी के प्रधान एडवोकेट हरजिंदर सिंह धामी से मुलाकात की। कहा गया कि गुरुद्वारा साहिब के प्रबंधन के सिलसिले में यह मुलाकात हुई, लेकिन खबर यह भी आ रही है कि एसजीपीसी के जरिए BJP फिर से अकाली दल का दिल टटोल रही है कि क्या एक होने का कोई रास्ता खुला है, क्या सुलह हो सकती है। आखिर BJP को क्यों लगता है कि सहयोगियों का साथ जरूरी है, अब जरूरी है? जिस BJP के पास अपने दम पर 303 सीटें जीतने की क्षमता है, उससे दो चार सीटें जीतने वाले सहयोगियों की दरकार आज उसको क्यों पड़ गई है? जो BJP प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की छवि पर दुनिया जीतने का आत्मविश्वास रखती है, वो चुनावी साल में हर दरवाजे पर दस्तक क्यों देने लगी है? जिस BJP के पास आज ताकत है, शोहरत है, दौलत है, सियासत की मजबूत पारी है, आरएसएस का मजबूत आधार है और इन सबसे आगे प्राइम मिनिस्टर मोदी का जनाधार है, उस BJP को क्यों लग रहा है कि सहयोगी बहुत जरूरी है? आखिर क्यों BJP को फिर से एनडीए की मजबूती की याद आ रही है, जिसको वही कमजोर बना चुकी थी? दोस्तों, ये सब इसलिए हो रहा है कि कर्नाटक चुनाव के समय से ही BJP के लिए राजनीतिक ग्रह नक्षत्र ठीक नहीं चल रहे हैं। कर्नाटक में बजरंग बली का नारा नहीं चला, केरला स्टोरी की हेट स्टोरी नहीं चली, और वहां चला तो ये चला कर्नाटक में BJP सरकार पर लगे भ्रष्टाचार के आरोपों के खिलाफ लोगों का विरोध चला और वो विरोध कांग्रेस के लिए वोट में बदला। उसके बाद BJP कमर कसती कि एक के बाद एक ऐसी घटनाएं या दुर्घटनाएं होती गईं जिन्होंने BJP की छवि को और आत्मविश्वास को दोनों को धक्का पहुंचाया। जिन पहलवान बेटियों पर खुद प्राइम मिनिस्टर मोदी नाज करते थे, जिन्होंने जिन्हें अपने घर का बताते थे, वही बेटियां रेसलिंग फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष बृजभूषण शरण सिंह पर यौन उत्पीड़न का आरोप लगाकर धरने पर बैठी तो उनकी मांग को हवा में उड़ाने की कोशिश की गई। लेकिन जब लगा कि माहौल कहीं खिलाफ न चला जाए तो गृह मंत्री अमित शाह को पहलवानों को अपने घर पर बुलाकर बात करनी पड़ी।
जिस दिन प्रधानमंत्री मोदी नए संसद भवन का उद्घाटन कर रहे थे, उसी दिन वहां से 500 मीटर की दूरी पर महिला पहलवानों के विरोध की तस्वीरों ने सवाल उठाया कि क्या लोकतंत्र नई इमारत का नाम है या जनभावनाओं का। और उसी दिन मध्य प्रदेश में महाकाल लोक में एक आंधी ने भ्रष्टाचार को बेनकाब कर दिया। जो महाकाल लोक मध्य प्रदेश के चुनाव में बड़ा चुनावी विमर्श बीजेपी की तरफ से बन सकता था, वहां सप्तर्षियों की टूटी प्रतिमाओं से मध्य प्रदेश बीजेपी को डर सताने लगा कि कहीं उनकी सत्ता न टूट जाए। बीजेपी के लिए किरकिर किरकिरी का ये भी सबब बना, ये महाकाल लोक का मामला, और ये सब भी चल जाता, लेकिन ओडिशा के बालासोर में हुए ट्रिपल ट्रेन हादसे ने सबसे ज्यादा मुश्किलें और मुसीबतें बढ़ा दी। तभी मैंने कहा कि बीजेपी को भी लग रहा होगा कि ग्रह नक्षत्र कुछ ठीक नहीं चल रहे हैं। लेकिन दोस्तों, क्या बीजेपी के साथ नए सहयोगी जाएंगे? ये एक सवाल है। एक समय एनडीए का कुनबा सबसे बड़ा था। जो बीजेपी भारतीय राजनीति में अछूत मानी जा रही थी, खासकर बाबरी मस्जिद विध्वंस के बाद, उसी बीजेपी ने प्रधानमंत्री, पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी की अगुवाई में तमाम सहयोगी दलों को जोड़ा और एनडीए बनाया। बाद में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब राष्ट्रीय राजनीति में आ रहे थे तो उन्होंने भी सहयोगियों को साधने की भरपूर तैयारी की थी। जैसे नीतीश कुमार जैसे सहयोगी छिटके बिहार में, तो रामविलास पासवान जैसे विरोधी को साथ लाने में मोदी कामयाब रहे। अकाली दल से लेकर शिवसेना तक साथ जुड़े रहे, लेकिन बीजेपी के साथ धीरे धीरे इन पार्टियों को लगने लगा कि उनकी जमीन ही खत्म हो जाएगी। नीतीश कुमार 2017 में दोबारा एनडीए में चले गए थे, लेकिन 2020 के चुनाव में उनकी पार्टी का प्रदर्शन बेहद खराब रहा। ऐसा इसलिए भी हुआ कि रामविलास पासवान के बेटे चिराग पासवान ने नीतीश कुमार के खिलाफ अपने उम्मीदवार खड़े किए, लेकिन बीजेपी के खिलाफ खड़े नहीं किए। अब बीजेपी भले ये कहती रही कि चिराग के फैसले में उसका कोई हाथ नहीं था, लेकिन राजनीति में ऐसे प्रयोग सिर्फ संयोग नहीं होते। नीतीश कुमार को धोखे का एहसास हुआ तो उन्होंने पलटी मार दी। उसी तरह महाराष्ट्र में शिवसेना कभी बीजेपी की सीनियर पार्टी होती थी, मोदी राज में वो जूनियर पार्टी बनी और फिर ऐसा भी समय आया कि बीजेपी की मदद से ठाकरे की पार्टी के ही एकनाथ शिंदे ने शिवसेना को तोड़ दिया, यानी उद्धव ठाकरे की राजनीति पैदल हो गई। उसी तरह 2014 में एनडीए का हिस्सा बनने वाले चंद्रबाबू नायडू 2018 तक अलग हो गए। अब पांच साल बाद फिर से साथ आने की सुगबुगाहट तेज हो गई है।
कहते हैं कि डर के आगे जीत है, लेकिन बीजेपी का डर आज उसके आगे आगे चल रहा है। बावजूद इसके कि विपक्ष चाहे जितनी बातें कर ले, आज भी बीजेपी जमीन पर सबसे मजबूत पार्टी है, उसका सबसे ज्यादा मजबूत आधार है। फिर भी बीजेपी डर रही है और उसी डर में वो एक तरफ नए सहयोगियों को जोड़ने की जुगत में है तो दूसरी तरफ बृजभूषण शरण सिंह जैसे सांसदों के खिलाफ कोई कार्रवाई करने से बच रही है। क्या 2024 का चुनाव बीजेपी हमलावर होने के बजाय वो क्या बचाव की मुद्रा में लड़ेगी और क्या उस पर डर हावी रहेगा? सवाल बड़ा है और जवाब के लिए वक्त अभी बाकी है। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें जरूर कमेंट कीजिएगा, लाइक करके बताइएगा। खबरों की निष्पक्ष व्याख्या के लिए हमारे चैनल rashtra manthan को आप सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर कीजिए। आपका सब्सक्रिप्शन, आपका शेयर करना, यही हमारी ताकत है। आपकी हर राय हमारे लिए बेहद मायने रखती है। फिर मंथन होगा किसी नए मुद्दे पर, बेबाक और सटीक। तब तक के लिए नमस्कार।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।